Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज की इस वीडियो में हम ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बनाना सिखाएं सिखाऊंगी आज आपको। ये जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है, बनाने में बहुत आसान है डिज़ाइन और देखने में भी बहुत प्रीटी लग रहा है देखिए। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना, देखते हैं हम ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन किस तरह से बनाई करते हैं। राइट साइड से देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिख रहा है और रॉन्ग साइड से देखिए हमारा ये डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिख रहा है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना, देखते हैं किस तरह से हम इस डिज़ाइन को बनाते हैं। इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं थ्री के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको वन इसमें कर लेना है, तो आपका जो डिज़ाइन है वो अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। जैसे कि मैंने देखिए यहाँ पर दस फंदे डाले हैं, तीन से गुणा करके नौ और प्लस उसमें एक करके दस फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। अब चलिए स्टार्ट कर। तो शुरू में हम दो बेसिक रो डालेंगे जिन्हें हमने डिज़ाइन में बाद में रिपीट नहीं करना है, ठीक है। तो basic row one right side से, ठीक। इसके बाद हम रिपीट पैटर्न अपना स्टार्ट करेंगे। इन दो रो के बाद वो दो रो ही हम डालेंगे जिन्हें हमें बार बार रिपीट करना है। तो पहली रो सीधी तरफ से, रो फाउंडेशन रो, ठीक है, इन्हें हम रिपीट नहीं करेंगे, सिर्फ डिजाइन को सेट करने के लिए डाल रहे हैं। पहला फंदा सीधा उतारा, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब यही तीन फंदे हम रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। इसी तरह से हम पूरी रो कंप्लीट करेंगे। ये लास्ट में हमारे पास तीन फंदे बचेंगे, दो हम उल्टे बनाएंगे डिजाइन के फंदे और लास्ट के फंदे को हम सीधा बना लेंगे। अब आ जाइए फाउंडेशन रो टू पे रॉन्ग साइड से, ठीक है। Foundation row two wrong side से, इन्हें हमें डिजाइन में रिपीट नहीं करना है, ये मैं बार बार बोल रही हूँ, सिर्फ डिजाइन को सेट करने के लिए हम ये डाल रहे हैं। धागा पीछे करेंगे, पहला फंदा उतारा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा। अब यही तीन फंदे हम पूरी रो में रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक उल्टा। ये सारी रो हम इसी तरह से ही कंप्लीट करेंगे, दो सीधे एक उल्टा, लास्ट में भी दो सीधे एक उल्टा। अब यहाँ से हम अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे। ये दो फाउंडेशन रो डाल ली हमने, अब इसके बाद हमारा डिजाइन यहाँ से स्टार्ट होगा। ये दो रो हमने बार बार रिपीट करनी है। पहली रो सीधी तरफ से, रो राइट साइड से पहला फंदा सीधा उतारा, धागा आगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे। अब ये जो सीधा फंदा हमने बनाया था इसके पास देखिए जो बार आपको दिख रही है, धागा दिख रहा है, इसको हम उठाएंगे, इस तरह से रखेंगे और इसको सीधा बुनाई कर लेंगे। फिर जो सीधा फंदा हमने बनाया था इसको स्लिप करेंगे। अब यही हमने बार बार रिपीट, शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक रिपीट करेंगे। दो फंदे जो उल्टे बना रहे हैं उनको उल्टा ही बुनाई करना है।
धागा पीछे करेंगे, सीधे फंदे के पास जो आपको धागा दिख रहा है उसको उठाएंगे और इस तरह से इसको सीधा बनाई कर लेंगे और जो सीधा फंदा है उसको स्लिप कर लेंगे। सारी रो हम इसी तरह से ही कंप्लीट करेंगे, ठीक है। लास्ट के फंदों में दो उल्टे बनेंगे, एक सीधा बनेगा। अब आ जाइए रो टू पर, रॉन्ग साइड से दूसरी रो उल्टी तरफ से। पहला फंदा इसमें उल्टा उतारा, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बनाए कर लेंगे, वन टू, धागा आगे। अब ये जो एक हमने ऊपर से उठाया था और एक स्लिप किया था, एक हमने नीचे से उठाया था फंदा, एक स्लिप किया था, इन दोनों का हमने दो का कर लेना है, उल्टा बना लेना। अब यही बार बार रिपीट करना है। दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, धागा आगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। सारी रो आपको इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो सीधे बनेंगे और लास्ट के फंदे को हमने उल्टा बुनाई कर लेना है। तो अब देखिए दो रो दो सिलाई बनाने के बाद हमारा डिजाइन भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब यही दो सिलाई हम बनाते जाएंगे, यही दो सिलाई बुनाई करते जाएंगे और हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिजाइन कुछ इस तरह से बनता जाएगा। डिजाइन कितना प्यारा बन रहा है आप खुद ही देख सकते हो। कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। पसंद आया होगा तो मेक श्योर आपने वीडियो को लाइक किया है, चैनल को सब्सक्राइब किया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।